तो जैसे कि आप लोगों ने थंबनेल में देखा, मैंने इतने सारे बुक्स जो बोल रहा हूँ E C double E I N के लिए, जो कॉमन सब्जेक्ट्स है आपके छः से सात, उन सब के लिए ये बुक्स है। लेकिन क्या है इनमें से बेस्ट बुक कौन सा है? तो मैंने इनमें से ये जितने भी बुक्स देख रहे हैं ये सारे सब्जेक्ट्स जो है मैंने टीच किया है, तो इसी वजह से जो है मेरे को इतने सारे बुक्स पढ़ना यहाँ पे ज़रूरी लगा। लेकिन क्या आप लोगों के लिए बेस्ट बुक कौन सा है आपको पता है? तो आज के वीडियो सेशन में मैं इसी के बारे में बात करने वाला हूं कि best book for E C double E I N कौन से कौन से बुक्स होने वाले हैं। तो जो इसमें मैं और भी पार्ट लाऊंगा, इसमें मैं सब्जेक्ट वाइज आप लोगों के जो कोर है डबल ई, ई सी और I N का, इनके लिए मैं कोर बुक्स जो है नेक्स्ट पार्ट में बोलूंगा। ये वाले जो वीडियो सेशन है इसमें मैं आप लोगों से बात करूंगा कि कॉमन बुक्स आपके कौन से कौन से है और बेस्ट बुक कौन सा है, उसी पे बात करेंगे। तो नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Engineerz Guide में। चलिए फिर वीडियो सेशन हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला बुक यहां पे आप देख सकते हो, engineering mathematics by Anthony Kraft, Robert Davidson, Martin, कुछ तो नाम है इनका, ठीक है। तो ये बुक जो है यहां पे मैं आप लोगों को बोलूं कि ये बुक मुझे फ्लिपकार्ट पे ऑफर में मिला था, तो मैंने इसको परचेज किया था। लेकिन जब मैं इस बुक को पढ़ा, it is one of the best book. अगर आप आई I T में कोई भी इंटरव्यू देने जाते हैं तो मैथमेटिक्स का रियल लाइफ में क्या एप्लीकेशन है, जैसे कि अगर आप एक डिटर्मिनेंट पढ़ रहे हो तो डिटर्मिनेंट का रियल लाइफ एप्लीकेशन क्या है, वेक्टर स्पेस पढ़ रहे हो तो उसका रियल लाइफ एप्लीकेशन क्या है, पूरा इस बुक में है। And this is a very very good book, better than B S Grewal. लेकिन अगर आप क्रेजिक के साथ कंपेयर करोगे इस बुक का तो Kreyszig is the best book. यहां पे जो नेक्स्ट बुक मेरे पास है, यहां पे आप देख सकते हो, that is your B S Grewal, जो कि आपका इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स है यहाँ पे। और जितने भी बीई बीटेक के स्टूडेंट है सभी इस बुक को प्रेफर करते हैं। This is a good book, but इसमें जो है क्वेश्चंस जो है अभी आप देखोगे those are very very outdated. GATE में ऐसे सवाल नहीं पूछे जाते हैं। तो अभी अगर कोई सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में है तो ये बुक को आप जरूर पढ़ सकते हो फॉर your theory purpose, लेकिन GATE के लिए इस बुक को जो है यहां पे आपको रेफर नहीं करना है। Next book, this is your op amp and linear integrated circuit by Ramakant A Gaikwad. तो आप अगर ओपैम्प में मास्टरी चाहते हो, साथ ही GATE के सिलेबस के अकॉर्डिंग यहां पे जो क्वेश्चंस है these are the best.
अगर आपको ओपैम्प में मास्टरी करना है तो आपको ये बुक जरूर पढ़ना चाहिए। इसमें एक चीज का ध्यान दीजिएगा, जब भी आप रमाकांत ए गायकवाड़ अगर आप ओपैम्प के लिए पढ़ रहे हो तो सिलेबस जो है यहाँ पे काफी ज्यादा वास्ट है कंपेयर टू GATE सिलेबस। इसीलिए पढ़ने से पहले आप जरूर कोई भी यूट्यूब वीडियो पहले देख लीजिएगा, या फिर आप अपने सिलेबस से जरूर मैच कीजिए कि इसमें कौन से कौन से टॉपिक्स आपको पढ़ना है। But this book is specifically for op amp and circuits. Next book यहां पे जो है electronic devices and circuit theory by Boylestad. This is one of the very good book. अगर किसी को ई डी सी और साथ ही एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स का बेसिक पता करना हो तो यहां पे फेट, मॉसफेट सब टॉपिक्स है। लेकिन इस बुक का एक प्रॉब्लम है कि ये बहुत ही इन डेप्थ है और जो लोग ई सी डोमेन से नहीं है, अगर आप इलेक्ट्रिकल या इंस्ट्रूमेंटेशन से है तो यहाँ पे basically this is kind of E D C also यहाँ पे आ जाता है। जैसे कि अगर बी जे टी है, आपको बी जे टी का सिर्फ वर्किंग प्रिंसिपल पता होना चाहिए, ना कि बी जे टी का मैन्युफैक्चरिंग कैसे होता है उसके बारे में। लेकिन इस बुक में जो है सब कुछ दिया हुआ है। So if you are an E C E student electronics and communication के, तो मैं बोलूंगा इस बुक को आप लोग जरूर रेफर करिएगा for your E D C as well as analog electronics. तो जो हमारा नेक्स्ट बुक है ओपैम्प सीरीज में, that is micro electronics circuit by Sedra and Smith, best book. इसमें थ्योरी भी बहुत अच्छे से समझाया गया है, इन डेप्थ समझाया गया है। साथ ही इसमें जो ओपैम्प पार्ट है, एम्पलीफायर्स पार्ट है, that is the very good of this book. यहां से आप इतना जान लीजिए, अगर आप इस बुक के क्वेश्चंस भी सॉल्व करते हैं, साथ ही थ्योरी पढ़ते हैं, कोई भी ऐसा एग्जाम नहीं है, चाहे इंजीनियरिंग सर्विसेज हो, इसरो हो या कोई भी बार्क, डी आर डी ओ, जितने भी इंटरव्यू है जहां पे एनालॉग से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सब इसी बुक को बेस बना के पूछते हैं। So if you are in second year, I will definitely recommend you to read this book for analog electronics, for mastery in analog electronics. तो जो थर्ड बुक मेरे पास है यहाँ पे Millman Halkias, this is also for analog. इसमें क्वेश्चंस जो है that is for GATE level. अगर आप GATE दो हज़ार सोलह सत्रह के अगर क्वेश्चंस देखेंगे या पीछे भी दो हज़ार आठ नौ, डायरेक्टली इसमें से जो कंसेप्ट उठाए गए हैं GATE पेपर में एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए, so you can refer this book. But out of these two books, if you ask me, Sedra and Smith और मिलमैन हेल्कियास में से आपको कौन सा बुक पढ़ना चाहिए easy language, then I will definitely recommend you Sedra and Smith, आप लोग जरूर पढ़िएगा। और ये जितने भी बुक्स मैं आप लोगों को बोल रहा हूं, इन सभी बुक्स के जो है पीडीएफ फ्री अवेलेबल है इंटरनेट में, आपको सर्च करना पड़ेगा, बस इतना ही है।
Next control system की बात करूं तो यहां पे मैंने तीन बुक्स प्लेस किए हैं। एक है आपका नागराज गोपाल कंट्रोल सिस्टम इंजीनियरिंग, बहुत ही ओल्ड एडिशन बुक है ये, लेकिन इंडियन ऑथर बुक है और इसमें एडवांस कंट्रोल सिस्टम, अगर आप एमटेक कर रहे हैं कंट्रोल सिस्टम्स में so this is a very good book. But जो बेस्ट बुक है मेरे पास, मैं आप लोगों को वो बोलता हूं सबसे पहले, that is Benjamin C Kuo का ऑटोमेटिक कंट्रोल सिस्टम। बहुत ही बेस्ट बुक है। I think two thousand fourteen में एक क्वेश्चन आया था, फीडबैक जब रहता है तो स्टेडी स्टेट एरर क्या होता है सिस्टम में, इस बुक को आधार बना के लोगों ने जो है वहां पे मार्क्स टू ऑल मिला था। So this is one of the best book for control system. Even if I compare it with your Norman Nice, Norman Nice से भी ज्यादा अच्छा है। So if you are reading Norman Nice और if you are reading Benjamin C Kuo, मैं हमेशा बोलूंगा कि आप कुओ को बुक को देखिए, क्वेश्चंस भी बहुत अच्छा है, आप प्रैक्टिस भी कर सकते हो। टॉकिंग अबाउट this book, इसमें बहुत ही सिंपल लैंग्वेजेस में क्वेश्चन लिखे हुए हैं, ठीक है। आपका जो है Norman Nice, but B C Kuo आप देखिए सबसे बेस्ट रहेगा। नेक्स्ट यहां पे मेरे पास आ जाता है डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स। देखिए डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए यहां पे मेरे पास तीन बुक है। सबसे पहला जो है मॉरिस मैनू है, तो ये एक्चुअली मैंने जेरोक्स लिया था क्योंकि मेरे को हार्ड कॉपी में पढ़ाना अच्छा नहीं लगता है। सो मॉरिस मैनू जो है ये बहुत ही कंसाइज है, इसमें क्वेश्चंस बहुत अच्छे हैं, आप मॉरिस मैनू से क्वेश्चंस प्रैक्टिस जरूर कीजिएगा। लेकिन theory, if you are a first time reader, आप सेकेंड ईयर थर्ड ईयर में हो, आपने पहले बेसिक्स नहीं पढ़ा है, then I will not suggest you to read this book. The best book for electro digital electronics which I feel is Thomas L Floyd. ये बुक बेस्ट है, इसका पीडीएफ भी फ्रीली अवेलेबल है इंटरनेट पे, और इसके जो थ्योरी है, theory part that is very very easy to understand. और यहां पे जो है जितना भी रियल लाइफ एग्जाम्पल, जो लोग भी वी एल एस आई वगैरह में परस्यू करना चाहते हैं वो लोग डेफिनेटली इस बुक को पढ़िए। अगर आप सेकेंड ईयर या थर्ड ईयर में हो, आपके पास इनफ टाइम है, you can also make notes from this book. जो थर्ड बुक मैंने यहां पे लिया है ये है टेरिटियम नॉटजे का बुक है। ये एक फॉरेन ऑथर है, बुक थोड़ा सा डिफिकल्ट है, लेकिन इसमें जो कंसेप्ट्स है those are very very high level. एक gate का क्वेश्चन डायरेक्टली इस बुक से आया था, जब मैंने पढ़ाया था तब मैंने ये चीज ऑब्जर्व किया था कि क्वेश्चंस इसके बहुत ही हाई लेवल है, लेकिन not very very easy to understand, little bit difficult book to understand. So third book, fourth book in this series of digital electronics is microprocessor eight zero eight five by your Ramesh Gaonkar. तो ये बुक माइक्रोप्रोसेसर का सबसे बेस्ट बुक है। अगर एट ज़ीरो एट फाइव आपको पढ़ना है, इस बुक के अलावा आपको कोई भी बुक यहां पे देखना नहीं है।
Next हमारा जो है सर्किट थ्योरी के लिए यहाँ पे मेरे पास फिर से तीन बुक है। सबसे पहला है विलियम हैट, फिर है वैन वेल्केनबर्ग, और जो लास्ट बुक है that is Alexander Sadiku. So if you are a first time reader, I will definitely suggest you to read Matthew Alexander Sadiku. इसके क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए, that will be enough, no other text book is required. लेकिन अगर आपको लगता है हाई लेवल कंसेप्चुअल क्वेश्चंस आपको पढ़ना है, so definitely you should solve Van Valkenburg. लेकिन यहां पे कोई भी नेसेसिटी नहीं है मेरे को लगता है कि इसको सॉल्व करने का। क्यों मैं ऐसा बोल रहा हूं? Because if you only read and solve Math Alexander Sadiku, that will be enough for your circuit theory. और एक जो बुक यहां पे मेरे को स्पेशली बहुत अच्छा लगता है, जिसका लैंग्वेज बहुत इजी टू अंडरस्टैंड है सर्किट थ्योरी में, वो है विलियम हैट। ये बुक भी आप पढ़ सकते हो, इसके क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो। लेकिन अगर आप सैडिकू रीड करोगे that will be enough for you. Next book, there are three books for signal and system. First is Anand Kumar, second is Oppenheim and third is Simon Haykin. इनमें से तीनों में से अगर मैं बेस्ट बुक बोलूं, Anand Kumar is the best book. लेकिन अगर क्वेश्चंस के ऊपर मैं बात करूं तो Simon Haykin is the best, Simon Haykin. और अगर किसी को बेस्ट अगर सिग्नल एंड सिस्टम पे पढ़ना है, जिसको डी एस पी वगैरह में एमटेक करना है, they should read this Oppenheim book because this is the best book. Even MTech अगर आप आईआईटीज में जाओगे, वहां पे अगर आप सिग्नल एंड सिस्टम सब्जेक्ट को पढ़ोगे, this book is the most referred book, आपको इसी बुक को पढ़ना है। लेकिन अगर आप GATE के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, I will definitely suggest Anand Kumar, it is the best book. और इसके जो क्वेश्चंस भी है वो भी काफी GATE में आते हैं और बहुत ही इजी टू अंडरस्टैंड है, स्पेशली इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट्स जिनको signal and system Fourier series बहुत टफ लगता है, उनके लिए ये जो बुक है ये बेस्ट बुक है। तो यहां पे मैंने आप लोगों के साथ जितने भी कॉमन सब्जेक्ट्स थे उन सभी का मैंने बुक्स डिस्कस कर लिया है। अगर आप लोगों को और भी कोई बुक्स अच्छा लगता है आप जरूर कमेंट करके मुझे बताइएगा, मैं भी उसको फॉलो करूंगा, एक बार पढ़ने का कोशिश करूंगा। और एक जो चीज है, देखिए मेरा रिकमेंडेशन यही रहता है, if you are in second year please start reading from your text book, standard text book. ऐसा नहीं है कि इंडियन ऑथर बुरे होते हैं या फॉरेन ऑथर ही बेस्ट होते हैं। आपको जो टेक्स्ट बुक अच्छा लगता है, इजी टू अंडरस्टैंड, आप उसको पहले पढ़िए। लेकिन एक चीज ध्यान रखिए, जैसे मैंने कि ये तीन टेक्स्ट बुक आपको दिखाए सिग्नल एंड सिस्टम्स के, अब अगर मैं एट ए टाइम इन तीनों को एक साथ अगर रेफर करूंगा ना, मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट होगा। तो कभी भी अगर आप टेक्स्ट बुक पढ़ रहे हैं, पहले एक टेक्स्ट बुक को बहुत अच्छे से फिनिश कीजिए। अगर उसके बाद भी आपको मतलब कंसेप्ट लैगिंग लगे, अब आपको पता कैसे चलेगा कि कंसेप्ट लैगिंग है, आप डायरेक्टली GATE का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सॉल्व कीजिए। एक चैप्टर जैसे कि आप फोर ईयर सीरीज उठा लीजिए, आपने इस बुक से फोर ईयर सीरीज पूरा पढ़ा, उसके बाद आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पे गए, और आपने देखा कि सपोज करिए बीस क्वेश्चन है, बीस में से आपके पंद्रह क्वेश्चंस बन गए फोर ईयर सीरीज के, that means you have understood the concept from this book. आपको और एक बुक पढ़ने का जरूरत नहीं है। लेकिन वहीं पे अगर आपने फिफ्टी परसेंट क्वेश्चन बनाए, ठीक है, और क्वेश्चंस गलत भी काफी हो गए, then you need to study more. आप लगे तो फिर से एक बार उसी बुक को पढ़िए, कंसेप्ट्स को अंडरलाइन करिए, ठीक है। और अगर वहां से फिर भी वही प्रॉब्लम है, then start referring some other book, या यूट्यूब में पहले वीडियो को देख लीजिए। तो मैंने सोचा है कि आप लोगों के लिए ना कैसे एक स्टैंडर्ड टेक्स्ट बुक को पढ़ के नोट्स कैसे बनाए जाते हैं उसका भी मैं एक वीडियो लाऊंगा। तो चैनल को जरूर ऐसे वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए, और ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर आप लोग जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले सेशन में, धन्यवाद।